Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम लोग बात करेंगे RDA 2020 के बारे में, जो है हमारी पार्ट थ्री वीडियो। आज हमारी ये लास्ट और फाइनल वीडियो है जिसमें हम लोग RDA के बारे में बात कर रहे हैं। इसके बाद में हम लोग अपना स्टार्ट कर देंगे टेक्सटाइल्स के बारे में। कोई भी क्वेश्चन हो, क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं RDA. तो RDA में हमारा बचा हुआ है मिनरल्स और विटामिन्स, और जो हमें न्यूट्रिटिव वैल्यूज प्रोवाइड किए गए हैं उनके बारे में हम लोग आज डिस्कस करेंगे। दो चीजों को यहाँ फोकस किया गया है, एक तो RDA को और दूसरा EAR को। इन दोनों की ही फुल फॉर्म्स I hope आप सभी को याद होंगी। तो आइए चलिए बात करते हैं इसके बारे में। मिनरल्स, वर्तमान कमेटी के द्वारा मिनरल्स के विषय में गहन विवेचना, विवेचना की, जिसमें कैल्शियम, फास्फोरस, जिंक, सेलेनियम और आयोडीन के विभिन्न विभिन्न चैप्टर्स के रूप में उसको सम्मिलित किया गया। इन सारी ही चीजों को अलग-अलग इंपॉर्टेंस दी गई है, अलग-अलग चैप्टर्स के फॉर्म में उनकी आ, क्या चेंजेस हैं, क्यों इनको इंक्लूड किया गया है और आ, किस लिए ह्यूमन को नीड है और किस एज ग्रुप में किस, आ, कितनी मात्रा में चाहिए, ये सारी चीजें बताई गई हैं। कैल्शियम की अगर बात करें, कैल्शियम का जो RDA दिया गया है वो एडल्ट वुमेन एंड मैन के लिए 1000 मिलीग्राम पर डे दिया गया है, जो कि 2020 का रिकमेंडेशन है। और अगर आप 2010 की बात करें तो उस टाइम पर आपका जो RDA में कैल्शियम को इंक्लूड किया गया था that was 600 milligram per day, जो कि आज के मिलीग्राम से, आज की जो रिकमेंडेशन है 1000 मिलीग्राम पर डे, उससे डेढ़ गुना कम था, यानी कि 1.5 टाइम्स उससे कम था। तो इसको इंक्रीज करके कैल्शियम की रिक्वायरमेंट को बढ़ा दिया गया है। फिर उसके बाद है प्रेग्नेंट वुमेन के लिए, इनके लिए भी 1000 मिलीग्राम पर डे है। लैक्टेटिंग मदर को प्लस 200 मिलीग्राम इसमें ऐड करने का सजेशन दिया गया है, यानी कि उनको 1200 एमजी आपको का कैल्शियम इंटेक करना है। और पोस्ट मेनु पोस्ट मीनोपोजल वुमेन की अगर बात करें तो उनको भी 1200 मिलीग्राम पर डे देने के लिए इन्होंने सजेस्ट किया है। Post menopausal womens are those who who have मतलब उनका जो मीनोपोज का जो पीरियड है वो कंप्लीट हो चुका है। 45, 47 और 50 से अबव जो वुमेन होती हैं उनको इस कैटेगरी में रखा जाता है। फिर उसके बाद आता है फास्फोरस। फास्फोरस में एक्सेप्ट इन्फेंट्स और सारे ही एज ग्रुप को one is to one ratio में कैल्शियम के uh, आपको फास्फोरस इंटेक करना है। वहीं अगर हम इन्फेंट्स की स्पेशली बात करें तो इन्फेंट्स को आपको uh, डेढ़ गुना आपको कैल्शियम का फॉस्फोरस प्रोवाइड करना है। और मैग्नीशियम की अगर बात करी जाए तो magnesium 370 mg per day was considered to be average requirement for adult mens, मतलब 370 mg per day आपको मैग्नीशियम इंटेक लेना है। सोडियम और पोटेशियम को अगर हम कहें तो दो और डब्ल्यू एच ओ की जो 2012 की रिपोर्ट है उस पर बेस्ड रिकमेंडेशन दी गई है जिसमें सोडियम और पोटेशियम की सही मात्रा पूर्ति की जा सके। इसमें हाइपरटेंशन से प्रिवेंशन के लिए और आपकी कुछ हार्ट डिजीजेज होती हैं इन सभी से बचाव के लिए सोडियम और पोटेशियम का सही मात्रा में इंटेक करना बहुत ज़रूरी है। तो सोडियम की जो मात्रा है वो दो हज़ार एम जी पर डे इन्होंने रिकमेंड की हैं, जो कि आपके फाइव ग्राम फाइव ग्राम जो सॉल्ट है पर डे अगर आप कंज्यूम करते हैं तो उससे आपकी फुलफिल हो जाती हैं। वहीं पोटेशियम की अगर बात करें तो पोटेशियम पैंतीस सौ दस यानी कि three thousand five hundred and ten M G per day इन्होंने कंज्यूम करने के लिए सजेस्ट किया है। सोडियम और पोटेशियम का जो आपका रेशियो है वो one is to one millimole होना ज़रूरी है। फिर उसके बाद है जिंक। जिंक में एडल्ट मैन को 17 mg per day, adult women को 13 mg per day consume करना है। सेलेनियम की बात करें तो, तो ये है 40 माइक्रोग्राम पर डे और आयोडीन है 150 microgram per day for adult. Antioxidants को भी इस बार इन्होंने इंक्लूड किया है जो कि पिछली रिपोर्ट में इंक्लूड नहीं किया गया था। That is four hundred grams per day antioxidants को भी डाइट में इनकॉर्पोरेट करना है। अब हमारे जो थे uh, हमारे जो चार्ट दिया गया था उसमें विटामिन्स के बारे में था, वही विटामिन सेम हमारे चार्ट्स में इंक्लूड की गई हैं, तो इसीलिए मैंने उनको अलग से uh, नहीं बताया है, मतलब इसीलिए हम इसको इसमें पढ़ लेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इन्होंने किस तरीके से अपने चार्ट को डिवाइड किया है। ये जो चार्ट है वो EAR का है, as you can see EAR। इसके नेक्स्ट जो चार्ट है वो RDA का है। आ, जो ICMR के जो हेड है, प्रेसिडेंट हैं डॉक्टर मिस डॉक्टर, उन्होंने बताया है कि आपको जो जब भी आप डाइट प्लान को फोकस करते हैं, जब भी आपको डाइट प्लान बनाना है और रेगुलर लाइफ में इनको यूज करना है तो आपको EAR को फोकस करना है, ना कि RDA को। RDA जो है वो एक जो उनके थ्रू टर्म यूज किया गया था that was की फैंटेसी टाइप में, और जो वो सिर्फ एक स्टैंडर्ड्स के लिए है, बट एक्चुअल लाइफ में जब आप RDA को, आप जब डाइट में इन चीज़ों को इनकॉर्पोरेट करते हैं, डाइट में इनको फॉलो करते हैं, these terms are for dietitians जो इनको फॉलो करते हैं उनको EAR फॉलो करना है इंडियंस के लिए, और उन्हीं के बेस पर उनका डाइट चार्ट, उनकी डाइट को स्टार्ट करना है, सेट करना है, ना कि RDA के बेस पर। तो EAR is more important, more dependent and more trustable trustable chart for making a diet plan. तो हम लोग बात करते हैं पहले EAR के बारे में। EAR में उन्होंने सबसे पहले एज ग्रुप को डिवाइड किया है, उसके बाद है आपका कैटेगरी ऑफ वर्क, मतलब व्यक्ति जो है वो किस आ, किस प्रकार की शारीरिक क्षमता में एंगेज रहता है। फिर है आपका बॉडी वेट, उसके बाद एनर्जी कितनी लेनी है आपको, protein, calcium, magnesium, iron, zinc और iodine, thiamine, riboflavin, niacin, vitamin B six, आपका फोलेट, और उसके बाद है B twelve, vitamin C, vitamin A and vitamin D. इन सारी ही चीजों को इन्होंने अपने चार्ट में इंक्लूड कर लिया है। तो मैन में सबसे पहले बात करें सेडेंट्री, मॉडरेट और हैवी वर्कर्स में इन्होंने इनको डिवाइड किया है। तो पहले जो हमारी बॉडी वेट था, जैसे कि हमें पता है कि सब में फाइव केजीज इन्होंने प्लस कर दिया है, तो मैन का पहले सिक्सटी था और अब सिक्सटी फाइव कर दिया है। तो सिक्सटी फाइव केजीज एक जो हमारा स्टैंडर्ड <clears throat> man wait उन्होंने रखा है, जिसमें आपको अगर आप सेडेंट्री वर्कर हैं तो इक्कीस सौ दस आपको एनर्जी लेनी है, अगर आप मॉडरेट हैं तो सत्ताईस सौ दस लेनी है, यानी कि उसमें उन्होंने छह सौ एनर्जी एनर्जी केसीएल आप उन्होंने प्लस किया है। और वहीं अगर हैवी वर्कर हैं तो सैंतीस सौ सत्तर लेनी है, तो लगभग उन्होंने सात सौ के करीब में आपकी एनर्जी को प्लस किया है। तो इस तरीके से एनर्जी आपकी एनर्जी की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करते हुए इन्होंने इसको डिवाइड करके बताया है। प्रोटीन आपको लेनी है 43 ग्राम्स पर डे। आपको ये जो यूनिट्स हैं वो याद रखनी है कि किस आ, कौन सी वाले न्यूट्रिएंट को किस आ, आपके किस आपके जो मापने का मापक होता है, किस यूनिट के थ्रू इसको आइडेंटिफाई किया जाता है। जैसे कैल्शियम के लिए उन्होंने 800 मिलीग्राम पर डे बताया है, मैग्नीशियम के लिए 370। इसको चार्ट को आपको इंडिविजुअली याद करना होगा और आपको बेसिकली याद करना है एनर्जी, प्रोटीन, कैल्शियम और इसके साथ में ही आपको विटामिन डी जो 400 है, ये सारी चीजें, ये बेसिक चीजें आपको याद रह जाएंगी। और आपको इसके साथ में विटामिन ए, जब क्योंकि विटामिन ए आपसे इसलिए पूछा जा सकता है क्योंकि विटामिन इनसे रतौंधी वगैरह रोग होते हैं और इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आपके क्वेश्चन पेपर में आते हैं, तो आपको विटामिन ए, विटामिन सी ये आपको याद रखना है और नाइसिन आपको याद रखना है, आयोडीन आपको याद रखना है, आयरन आपको याद रखना है। <clears throat> तो ये कुछ पांच से छह आपके जो न्यूट्रिएंट्स हैं उनको उनकी डिजिट्स आपको याद रखनी होंगी। फिर उसके बाद हम बात करते हैं वुमेन को। वुमेन के इन्होंने पहले थ्री सेक्शंस में डिवाइड किया है। पहले तो सेडेंट्री, मॉडरेट और हैवी हैवी वर्कर वुमेन्स, यानी कि उनके वर्क प्रोफेशन के बेस पर। फिर उसके बाद है प्रेग्नेंट वुमेन। प्रेग्नेंट वुमेन के वेट में उन्होंने टेन प्लस के टेन केजीज प्लस किया है क्योंकि ten to twelve kgs average एक वुमेन का ड्यूरिंग प्रेगनेंसी वेट गेन होता है। फिर उसके बाद लैक्टेटिंग मदर्स को भी उन्होंने दो पार्ट्स में डिवाइड किया है, that is zero to six months and seven to twelve months. तो इनके बेसिस पर भी इन्होंने इसको डिवाइड करके अलग अलग एनर्जी की रिक्वायरमेंट्स, प्रोटीन की रिक्वायरमेंट्स को बताया है। इन्फेंट्स में जो बच्चे छः, जीरो से छः महीने के होते हैं, जो सिर्फ मदर ब्रेस्ट फीड पर डिपेंडेंट होते हैं, उनकी एनर्जी और प्रोटीन और आयरन, कैल्शियम सारी ही रिक्वायरमेंट्स मदर ब्रेस्ट फीड से फुलफिल हो जाती हैं। तो इसीलिए इनका जो जितने भी ये सारे कॉलम्स हैं इनको ब्लैंक छोड़ दिया गया है। फिर उसके बाद अगर आप बात करें सिक्स टू ट्वेल्व मंथ के बच्चे के लिए, तो उसमें भी कुछ चीजें आप सिर्फ कॉम्प्लीमेंट्री फूड को ऐड करते हैं। तो वहां पर उन्होंने जैसे कि आयोडीन है, आयोडीन की आपकी रिक्वायरमेंट है, आपके विटामिन बी सिक्स की रिक्वायरमेंट है, विटामिन बी वन की रिक्वायरमेंट है, इसको एडिशनली इन्होंने बताया है। बाकी चीजें आपकी ब्रेस्ट फीड से और आपके कॉम्प्लीमेंट्री फूड से इनकॉर्पोरेट हो जाती हैं। फिर है चिल्ड्रन, चिल्ड्रन को इन्होंने थ्री पार्ट्स में, थ्री एजेस में डिवाइड किया है, one to three years, four to six years and seven to nine years. और बॉयज, इसी में इन्होंने बॉयज एज को टेन टू ट्वेल्व, गर्ल्स को टेन टू ट्वेल्व, बॉयज में थ्री टू फिफ्टीन, गर्ल्स में थ्री टू फिफ्टीन, बॉयज में सिक्सटीन टू एटीन, गर्ल्स में सिक्सटीन टू एटीन, ये सारी ही चीजें इंक्लूड की हैं। और उसके बाद की जो एज के ग्रुप है वो मैन और वुमेन में आफ्टर एटीन इंक्लूड हो जाते हैं। तो यहाँ पर सभी की बॉडी वेट आपका जो आइडियल होना चाहिए वो यहाँ पर इन्होंने इंक्लूड किया है, आपकी एनर्जीज की हैं। तो आपको बेसिकली जब भी डाइट प्लान को फॉलो करना है या बनाना है तो आप इसमें फॉलो करेंगे EAR को। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं RDA के बारे में, जो इंडियन RDA प्रोवाइड किया गया है। ये it is slightly different from EAR. EAR की जो हमारे जो डाटा है जो उन्होंने इसमें मेंशन किया है that is different from RDA. देखिए RDA में आपको 54 प्रोटीन के लिए लोग बात कर रहे हैं और इसमें कैलोरीज को इंक्लूड नहीं किया गया है। और मेन की अगर हम बात करें तो वहीं आप देख रहे थे यहाँ पर आपकी जो प्रोटीन थी वो 43 थी। ये देखिए ये 43 प्रोटीन इन्होंने यहाँ पर इंक्लूड की है, जबकि जो आ, जो RDA है, RDA में यहाँ 54 कैलोरीज ही इंक्लूड की गई हैं। इस तरीके से आपको ये सारी ही चीजें आपको खुद से याद करनी है। एग्जाम्स में RDA पूछा जाता है और अगर आप डाइट प्लान बना रहे हैं तो आपको EAR को फॉलो करना है। फिर उसके बाद हम बात करते हैं daily nutrition nutrient recommendation for elderly in India. तो एल्डरलीज के लिए मतलब सिक्सटी से अबव के लिए इन्होंने अलग से कैलोरीज की रिक्वायरमेंट बताई है। That is जो EAR है उन्होंने सत्रह सौ बताई है और RDA ने कोई रिकमेंडेशन नहीं दी है। डाइटरी फाइबर के लिए EAR ने को, कोई रिकमेंडेशन नहीं दी है, जबकि RDA ने थर्टी टू बताया है। थर्टी टू आपको डाइटरी फाइबर लेना है। और प्रोटीन 42 एंड 42 आपका बताया है EAR ने और RDA ने बताया है 54। विटामिन विटामिन ए जो है वो है चार सौ साठ from EAR and RDA ने इसको एक हजार दस में, सॉरी दस, एक हजार में इन्होंने इसे कंक्लूड किया है। तो इसी तरीके से डिफरेंट डिफरेंट आपके न्यूट्रिएंट्स की डिफरेंट डिफरेंट इन्होंने रिक्वायरमेंट बताई हैं। फिर उसके अगर बाद हम बात करें acceptable micronutrient distribution range by age and psychological group as percent of energy, यानी कि आपको एनर्जी के परसेंट में कितनी प्रोटीन लेनी है, कितनी प्रोटीन लेनी है, कितना फैट लेना है, कितना N six PUFA, N three PUFA और कार्बोहाइड्रेट लेना है एनर्जी के एनर्जी को ध्यान में रखते हुए। तो उसका भी चार्ट इन्होंने क्लियरली दिया हुआ है, क्योंकि ये जो आपको डाटा है ये उसके लिए होता है कि जो रेफरेंस है, लेकिन आपको अगर आप किसी पर्टिकुलर पर्सन के लिए डाइट चार्ट क्रिएट कर रहे हैं तब आप उसके परसेंट के बेसिस पर कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर प्रेग्नेंट एंड लैक्टेटिंग मदर के को के लिए कहा गया है कि मिनिमम फाइव एंड मैक्सिमम फिफ्टीन परसेंट आपका एनर्जी से एनर्जी आपकी fifteen five to fifteen percent protein होनी चाहिए, कार्बोहाइड्रेट आपका forty five to sixty five percent होना चाहिए। ऐसे ही आपके वन टू टू इयर्स के लिए फाइव टू फिफ्टीन परसेंट होना चाहिए, एडल्ट्स के लिए भी, और सभी के लिए इन्होंने अलग अलग क्लासिफिकेशन दिए हुए हैं। फिर उसके बाद इन्होंने बताया है summary of the recommendation intake for other minerals and trace elements. तो एक बेसिक इन्होंने बताया है कि जो रिकमेंडेशन इंटेक है पर डे, फॉस्फोरस का 1000 मिलीग्राम, सोडियम का 2000 मिलीग्राम, पोटेशियम का 3500 मिलीग्राम, कॉपर का आपका 2 मिलीग्राम, मैग्नीशियम का 4 मिलीग्राम, और क्रोमियम क्रोमियम का है फाइव फिफ्टी माइक्रोग्राम और सेलेनियम का है 40 माइक्रोग्राम। तो इस बेसिस पर आपको ये सारी चीजें लर्न करनी है। यहाँ मैंने ये बता दिया है। फिर है टॉलरेबल अपर लिमिट जो न्यूट्रिएंट्स की है कि आपको इससे ज्यादा नहीं लेनी है। तो ये एक्चुअली आपसे एग्जाम में पूछा नहीं जाता है, but still if you are dietitian, आप डाइट चार्ट्स बनाते हैं तब आपको ये सारी चीजों को ध्यान में रखना होगा। जैसे कि कोई मेल नरिश्ड होता है तो हम उसको एक अपर लिमिट में देते हैं कि जो आप वो जो इंटेक कर रहे हैं उनसे ज्यादा उसकी डाइट को बढ़ाकर उसमें न्यूट्रिएंट्स को हम बढ़ा देते हैं। तो ये अपर लिमिट इन्होंने सेट कर रखी है सो that इससे ज़्यादा इस किसी भी पर्सन को कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन, कैल्शियम और आयोडीन वगैरह ना दी जाए। तो यहाँ हम लोगों ने पूरा RDA को कंप्लीट कर लिया है विद इन थ्री वीडियोस। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, आ, समझ आई हो तो लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें। साथ में ही आपके कार्बोहाइड्रेट के ऊपर जो एक और वीडियो है वो मैं कल आपको अपलोड करूंगी, जिसमें आपको पता चलेगा कि जो आपकी कीटो डाइट होती है वो हार्मफुल है या अच्छी है उसको फॉलो करना, और कार्बोहाइड्रेट को क्यों इंक्लूड किया गया है, क्यों इसको एम्फेसाइज किया गया है, ये सारी चीजें हम उस वीडियो में देखेंगे। Thank you for watching my video and have a good day. Bye bye.